हाई welcome to my channel चले question number 8 करते हैं इसमें क्या बोला है कि half आप aherd of deer एक deer'ों का झूंड है a herd of deer मतलब क्या होता है deer का झूंड तो इसमें deer का जूंड है उसका half क्या कर रहा है grazing in the field वो grage कर रहा है मतलब घास चाड़ रहे हैं मतलब फिल्ड में तो जितना भी यह होगा पता नहीं कितना है अब कर रहा है कि end three-fourths of the remaining अब जो remaining मतलब क्या जो बचा हुआ है half जो है ग्रेज कर रहा है तो half बचे उस half में से three-fourths three-fourth का मतलब क्या होता है three upon four three-fourths का हम इस rational number को लिखते है three-fourth ठीक है in words वैसे ही आप 1 4th लिखेंगे तो 1 by 4 को लिखेंगे 1 by 4 कम भी सकते हैं words में 1 4th 3 4th लिखेंगे तो 3 by 4 5 7th लिखेंगे तो 5 by 7 इस तरीके से मतलब हम words को लिखते हैं words में लिखते हैं rational numbers को ठीक है तो कर रहा है कि 3 4th of the remaining मतलब जो remaining बचे हुए हैं उसका 3 4th are playing nearby वह पास में खेल रहे हैं the rest 9 are drinking water from the pond और खिर यह जब play कर रहा है उसमें सब जो बचे जो हैं उसके बाद जो बचे हैं वह कह कर रहा है drink कर रहा है water from the pond find the number of deer in the herd ठीक है तो हमें यह दो लास्ट वाला risk दे दिया है ठीक है तो बहुत असान है कर रहा है कि find the number of deer in the field जो पूछा है वही हम माल लेंगे x ठीक है ठीक है ठीक है समझेगा किसे मैं कर रहा हूं जैसे जैसे मैं इसको लिखूंगा वह ऐसे इस साल करूंगा मत्तर कि उपर से साल होगा सारा सारा ठीक है तो पहले में question जो पूछा है उसको मैं माल लेता हूं तो बोला कि find the number of deer in the field तो मैं बोलूगा कि x ठीक है माल ले हमने कि x field में है अब बोल रहा है कि half of herd जो half है वो क्या कर रहा है ग्रेज कर रहा है तो हम निकाल सकते हैं कि कितने ग्रेज कर रहा है तो number of deers number of deer grazing in the field grazing in the field देखें क्य wh cioè total जो है x है उस में से half जो है क्या कर रहा है ग्रेज कर रहा है यहां लिखा हुआ हम यह समझेगा । तो remaining dears यह निकल जाएगा क्या total में से total क्या था x है x में से मैनस कर देंगे जो यह half graze कर रहा है ठीक है तो यह जगा remaining तो यह आ जाएगा 2 और यहां पर जाएगा x by 2 ही जाएगा क्योंकि half यह जाएगा तो half ही तो बचे होंगे ठीक है अब आप इसमें से देखे जो remaining है उसका three fourth निकालेंगे और यह क्या कर रहा है प्ले कर रहा है तो हम लिखेंगे कि number of deer playing nearby playing nearby अब हम निकालेंगे कितने nearby खेल रहा है तो बोल रहा है कि remaining का क्या हुल रहा है remaining का three fourth तो remaining जो है x by two है x by two का three fourth is equal to करेंगी है three fourth मतलब three by four half x by two ठीक है यह ना आफ का मतलब क्या हता है multiplication लिख देंगे three by four half मतलब multiplication x by two two अब multiply कर देंगे तो हमारा जाएगा three x upon eight ठीक है इतने जो है nearby खेल रहे हैं यह अब इतना हो गया तो अब कितना बचा है फिर तो हम क्या करेंगे x by two पहले थे इसी का निकाला हमने three by four तो इसमें से यह घटा देंगे तो फिर बचा हुआ निकल जाएगा तो number remaining deer देखे इतना में से ही हमने निकाला था three-fourth तो अब जितना यह आया है यदि इसको हम इसमें से घटा दें तो remaining मिलेगा है कि नहीं x by two में से ही घटाना पड़ेगा three x upon eight को तो पता चलेगा कि कितना remaining है क्यों इसमें से घटाना पड़ेगा क्योंकि last में हम इसी से तो निकाल रहे है three by fourth half x by two किया है जब इसी का निकाल रहे है इसलिए हमें इसी में से घटाना पड़ेगा remaining निकालने के लिए ठोड़ा सोचिएगा इस पे क्यों ऐसा कर रहे है हाना सोचना बहुत ज़िरोरी होता है अब यहां पर हम ले लेंगे eight calcium two divided by four होगा four x हो जाएगा यहां पर minus eight divided by three x ही रहेगा solve करेंगे four x minus three x कि रहेगा x जाएगा x by eight अब यह जो x by eight आया यह remaining tier आया यहां बोल रहा है कि the rest यही जो बच्चे हुए है यही rest है the rest are drinking water from the pond तो according to question according to question लिख सकते है यां डिरेक्ट according to question we can have we have we have what we have x by eight जो यह remaining जो बच्चा है लास्ट में the rest nine यही रेस्ट nine है x by eight क्या है equal to nine होगा कितना आसान है it implies x is equal to y एगा nine eight जा 72 means total number of deer in the field is 72 यही आपका answer है अब लेके लिए जीगा total number of deer is equal to 72 कि अब कोई भी doubt इसमें है तो आप बिल्कुल question पूछ सकते हैं comment box में जाकर लिख सकते हैं मैं बिल्कुल जवाब दूँगा और thank you so much for watching कि लिए में कि ईपगते हैं लिए में लिए